आगरा में सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल Sea News के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें।
राजकीय कन्या इंटर कॉलेज में छात्राओं को धरती पर बैठकर पढ़ाई करनी पड़ती है, जिसके चलते छात्राओं को काफी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। और बताया जा रहा है कि कॉलेज प्रशासन द्वारा काफी बार विभाग को सूचित किया जा चुका है, परंतु शासन प्रशासन द्वारा कोई निर्णय नहीं लिया जा रहा। राजकीय कन्या इंटर कॉलेज के छात्राओं को धूल में बैठकर पढ़ाई करनी पड़ती है। कॉलेज में फर्नीचर की कोई व्यवस्था नहीं है, जिस कारण छात्राओं को परेशानियों का सामना करना पड़ता है। स्कूल में किसी प्रकार की कोई सुविधा देखने को नहीं मिली। बताया जा रहा है कि कॉलेज में पिछले सात सालों से न ही बाउंड्री वॉल कराई गई है और न ही सीसीटीवी कैमरे लगाए गए हैं, जिसकी जानकारी कॉलेज के प्रवक्ता द्वारा दी गई। कहा गया कि बालिकाओं के लिए स्कूलों में बाउंड्री वॉल का न होना कितना शर्मसार है। कॉलेज प्रशासन ने बताया कि प्रशासन द्वारा कोई ध्यान नहीं दिया जा रहा। यही कारण है कि राजकीय विद्यालयों से अभिभावकों का रुझान धीरे धीरे कम हो रहा है।
हमारे यहाँ जैसे कि आप देख ही रहे हैं कि बच्चों को लिए बैठने के लिए कोई फर्नीचर की व्यवस्था नहीं है। वैसे हमारे प्रधानाचार्य द्वारा जी द्वारा काफ़ी इसकी लेटर की कार्रवाई की गई है, दिए जाते हैं दस पंद्रह दिन में, पर पता नहीं क्यों इसी ओर ध्यान नहीं दिया जा रहा है। बच्चियों को सर्दियों में बैठने में बहुत दिक्कत आती है, गर्मियों में भी बहुत परेशानी होती है। अब इसके लिए कौन जिम्मेदार है, अब ये हम क्या कह सकते हैं। देखिए, मेरी तो अभी यहाँ पर नई ज्वाइनिंग है, मुझे तो ज़्यादा दो तीन साल हुए हैं आए हुए, तो इसका जो स्पष्ट जवाब है वो तो प्रधानाचार्य द्वारा ही दिया जा सकता है। अरे यहाँ पर देखिए, एक तो ये आ, क्या कहते हैं, कन्याओं का विद्यालय है, तो सबसे पहले तो इसमें चार दीवारी होना चाहिए। सुरक्षा की दृष्टि से चार दीवारी का होना बहुत अति आवश्यक है। फर्नीचर होना चाहिए, सीसीटीवी कैमरे होने चाहिए, गेट होना चाहिए, जैसे कि पूर्ण रूप से ये विद्यालय लगे।
कॉलेज की छात्राओं ने Sea News के माध्यम से बताया कि उनको कितनी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। छात्राओं का कहना है कि वो पिछले छह सालों से राजकीय स्कूल में पढ़ रही हैं, पर यहाँ कोई सुविधा नहीं है। प्रशासन का स्कूलों पर कोई ध्यान नहीं है, जिसके चलते राजकीय विद्यालयों का स्तर नीचे गिरता जा रहा है। नगर निगम द्वारा भी कोई सुनवाई नहीं की जा रही। कॉलेज के बाहर गंदगी का ढेर लगा रहता है, जिसके चलते छात्राओं को विभिन्न प्रकार की बीमारियों का भी सामना करना पड़ता है।
एक तो बेंचेस नहीं है बैठने के लिए, फर्श पर बैठना पड़ता है। और और सर्दी सर्दियों में बहुत तेज़ हवा चलती है, खिड़कियों से हवा आती है तो ठंड लगती है। कूड़ा कचरा पड़ा रहता है तो स्मेल आती है। बीमारियाँ भी फैलती हैं। मच्छर मच्छर मतलब मलेरिया वलेरिया सब हो जाते हैं।
कुछ समय पहले राजकीय विद्यालयों की अपनी एक छवि थी, जो खराब प्रबंधन के चलते धूमिल हो गई है। सरकारी स्कूलों में सुविधा के नाम पर कुछ भी नहीं है। यही कारण है कि आज कोई भी अभिभावक अपने बच्चों को राजकीय कॉलेज में पढ़ने के लिए भेजने को तैयार नहीं है। कॉलेज में विद्यार्थियों को धरती पर बैठकर पढ़ना पड़ रहा है और कॉलेजों में पर्याप्त मात्रा में अध्यापक भी नहीं है। Sea News के लिए जितेंद्र शर्मा की रिपोर्ट।